अस्सलाम वालेकुम जी, BasitAli हाजिर है और अभी मैच ख़त्म हुआ। वर्ल्ड चैम्पियन लास्ट टाइम की अपना मैच हार गई। छत्तीस रन से ऑस्ट्रेलिया ने आसानी से मैच हरा दिया। क्यों हरा दिया? आ, बड़ा ज़बरदस्त टोटल करा। टूर्नामेंट का सबसे हाईएस्ट स्कोर अभी तक 201, 201 पे सात आउट हुए थे। ट्रेविस हेड जी आईपीएल की थोड़ी सी फॉर्म दिखाई, चौंतीस करे अट्ठारह बॉलों में, दो छक्के तीन, दो चौके तीन छक्के। वार्नर ने थर्टी नाइन करे सोलह बॉल में, दो चौके चार छक्के। मार्श ने थर्टी फाइव करे पच्चीस बॉलों में, दो चौके दो छक्के। और स्टोनिस तीस करे सत्रह बॉलों में, दो चौके दो छक्के। मोइन अली ने पहले ओवर में तीन रन दिए, उसके बाद उसको चेंज कर दिया। सत्तर रन की पार्टनरशिप हुई वार्नर और हेड के दरमियान और क्या खूब हुई। पहली विकेट सत्तर पे गिरी थी, उसके बाद आपने देखा जो उनके जितने भी बैटर्स थे उन्होंने छोटी छोटी परफॉर्मेंस दी। आर्चर ही एक ऐसा बॉलर था जिसने चार ओवर में अट्ठाईस रन दिए, एक आउट करा, बाकी सबकी फेटा लगा। चाहे वुड ने तो पहले ओवर में शायद बाईस रन दे दिए थे। आ, जो दूसरा ओवर कराया जैक से, आ, उसमें भी बाईस रन बने, लेकिन दोनों तरफ से स्पिनर लगा के मेरे लिए थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क है कि लेफ्ट हैंडर थे ना, इसलिए शायद मैचअप की वजह से, लेकिन वो काम नहीं आया। मोइन अली को दूसरा ओवर कराना चाहिए था, जो नहीं कराया, बाद में कराया। वही सेम पोजीशन इंग्लैंड की थी, सात ओवर में सेवेंटी वन, सेवेंटी फोर पे पहली विकेट गिरी थी और बटलर और सॉल्ट खेल रहे थे, सॉल्ट आउट हुआ था। और सबसे बड़ी बात है, जैसे ही जंपा बॉलिंग करने आया, नासिर हुसैन ने वहीं पे बोला कि इसके चार ओवर बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, और पहली बॉल पे कट मारने गया सॉल्ट और आउट हुआ। बटलर ने स्विच हिटिंग करी, उसमें वो कैच आउट हुआ, हालांकि पहले कैच छूटा था। बटलर ने 42 करे, बाकी मोइन अली ने 25 करे 15 बॉलों में, तीन छक्के लगाए। आज आपने देखा कि बाउंड्रीज बहुत लगी क्योंकि थोड़ा सा बढ़िया पिच था। हैजलवुड जी चार ओवर में अट्ठाईस रन एक आउट, बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग। कमिंग्स चार ओवर में तेईस रन दो आउट। मिचेल स्टार्क की पिटाई हुई। जंपा ने चार ओवर में अट्ठाईस रन दिए, सबसे अच्छी बॉलिंग मेरी नज़र में जंपा ने करी। और स्टोनिस ने तीन ओवर में चौबीस रन एक आउट। आज स्लो बाउंसर्स बड़ी देखी गई हैं, ये आइंदा भी आपको देखी देखने को मिलेंगी, क्योंकि जिस तरह की दोनों पाई की क्रिकेट खेल रहे थे उसमें स्लो बाउंसर बहुत ज़बरदस्त हथियार है। एक और मैच हुआ था जी, साउथ अफ्रीका वर्सेस नीदरलैंड, और 104 रन के जवाब में 12 पे चार आउट थे साउथ अफ्रीका के। तो लोग समझ रहे थे आज दोबारा एक अपसेट होने वाला है, लेकिन बात वही है कि बाद में मिलर और किलर और स्टब ने बड़ी अच्छी बैटिंग करी और मैच को जितवा दिया, लेकिन अच्छा मैच हुआ। अब आ जाता हूँ सुपर संडे। मेरे ख्याल है अब संडे शुरू हो गया, और जो सबसे बड़ा दुनिया का मैच, दुनिया का मैच जो मैं बोलता हूँ ना, लोग बोलते नहीं जी एशेज वैशेज, मैं नहीं मानता। सबसे बड़ा मैच पाकिस्तान वर्सेस इंडिया, और आज दोनों टीमें प्रैक्टिस पे आई, लेकिन ऑप्शनल प्रैक्टिस थी इंडिया की और पाकिस्तान के सारे प्लेयर आए। तो इन ये जो बात मैंने बोली ना, इससे आपको आइडिया हो जाएगा कि कौन प्रेशर में है। इंडिया हमसे वर्ल्ड कप में बहुत अच्छी उसकी परफॉर्मेंस है, हमेशा जीतता है, तो उन पे प्रेशर नहीं है। क्यों नहीं है इस पर भी बात करूंगा, और पाकिस्तान पे क्यों प्रेशर है इस पर भी बात करूंगा, क्योंकि ये गेम ही प्रेशर का होता है। और अब इंडिया वालों ने इसको रूटीन का मैच बना लिया है। जैसे पहले जब बायलैटरल सीरीज होती थी तो इतनी टेंशन नहीं होती थी, लेकिन अब बायलैटरल सीरीज नहीं होती तो सबसे ज़्यादा जो टेंशन होती है वो अवाम को होती है, हमारी तरफ ज़्यादा होती है, क्योंकि हम मैच हारे हुए हैं यूएसए से। इंडिया को कोई प्रेशर नहीं है क्योंकि वो आपको पता है नंबर वन टीम है। They are mentally very strong India. क्यों? कि वो रिजल्ट अब उनके लिए मैटर नहीं करता। वो अपने एक जो उन्होंने साइकिल बनाया है ना, एक पहिया बनाया हुआ है, उसी हिसाब से वो क्रिकेट खेलते हैं और उसी तरह खेल रहे हैं। हालांकि आप देखें पहले मैच में ViratKohli जल्दी आउट हुआ, आज वो प्रैक्टिस पे नहीं आया, लेकिन उसको जो माइंड बनाना होता है वो बना लेता है और इंजॉय कर रहे हैं वो लोग। सबसे बड़ी बात पाकिस्तान का मैंने आपको कहा कि वो अमेरिका से मैच हारा हुआ है, इसलिए mentally they are not strong. वैसे भी हम इतने स्ट्रांग नहीं अब इस टाइम पे, हमारे दो तीन प्लेयर हैं जो हम बोल सकते हैं मेंटली स्ट्रांग है, बाकी इतने मेंटली स्ट्रांग नहीं है क्योंकि परफॉर्मेंस इतनी नहीं है। इंडिया के पीछे उनकी जो पीछे है ना, मतलब परफॉर्मेंस है, तो वो उस पर रिलाई करते हैं कि हम हमने एक सेटअप किया हुआ है उसके हिसाब से। क्या चीज़ इसमें आज कल के मैच, मतलब आज का ही मैच होगी ना, आज के मैच में क्या चीज़ें प्रॉब्लम होंगी वो उस पर भी बात करूंगा। कुछ प्लेयरों के नाम लिखें जी इंडिया के, रोहित, विराट, ऋषभ पंत, मतलब एक्सीडेंट के बाद आया, बड़ी बढ़िया फॉर्म में, आईपीएल में बहुत अच्छा, स्काई, जडेजा, बूम बूम बुमराह, अक्षर, सिराज और अर्शदीप। ये इन्हें अपने रोल पता है, they are strong except Dube. थोड़ा सा मुझे ऐसा है क्योंकि आ, उसका वर्ल्ड कप है, पहले मैच में भी वो इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर सका। कल का वो किस तरह मैच खेलेगा उस पर ज़रूर बात करें। इसी तरह हमारे यहाँ उस्मान खान है जो कच्चा प्लेयर है, साफ लफ्ज़ों में जुमला बोलते हैं, कच्चा प्लेयर है। हमारी तरफ से आपने देखा होगा रिजवान बाबर मेंटली स्ट्रांग है, उनकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगी पाकिस्तान के लिए। फ़खर ने चैंपियंस ट्रॉफी में रन करे हुए, इन आउट इन आउट वो परफॉर्मेंस दे रहे हैं, इंग्लैंड के ख़िलाफ़ भी, आयरलैंड के ख़िलाफ़ भी। लेकिन कल का मैच देखेंगे क्योंकि पिच जो है ना वो स्लॉग करने वालों को सूट नहीं करती। यहाँ पे छक्के चौके आपको मेरे ख्याल है चौकों से ज़्यादा छक्के नज़र आ जाएं शायद चौके, क्योंकि घास बड़ी है, आज की थोड़ा बेहतर पिच थी, इसी पे खिलाएं, मेरा मशवरा है ज़्यादा बेहतर है। इसी तरह शदाब फिफ्टी फिफ्टी, उसकी बॉलिंग में फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है। इफ्ती पिछले मैच में उससे हिट आउट नहीं हुआ सुपर ओवर में, फिफ्टी फिफ्टी। इमाद इंजरी से आया है, वो एक ऐसा प्लेयर है जिसका कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा होता है हमेशा, चाहे परफॉर्म करे या ना करे। इसी तरह शाहीन हमारा मेन ट्रम्प, जिसको सुपर ओवर नहीं कराया, मेरे हिसाब से गलत करा। नसीम शाह, इसलिए मैंने नाम लिखे आमिर फिफ्टी फिफ्टी, क्योंकि सुपर ओवर बहुत ख़राब गया, और हारिस रऊफ फिफ्टी इसलिए बोल रहा हूँ कि उसका मैच भी अच्छा नहीं गया। जो सबसे बड़ी बात है ना कल के मैच की, अब वो सुनिएगा। टॉस बहुत इंपॉर्टेंट होगा, कोई भी टॉस जीतेगा मेरा ख्याल है कि वो बॉलिंग करेगा और करना भी चाहिए। सुबह का मैच है, जो भी हेल्प मिलती है वो हेल्प उठानी चाहिए। पांड्या का नाम मैंने इसलिए नहीं रखा, उसने तीन आउट तो करें लेकिन उसकी बॉलिंग फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है। इसी तरह जो बॉलर अच्छे एरियाज में बॉल करेगा अर्ली ऑन, वो कामयाब होगा। याद रखें जुमला, जो इम्प्रोवाइज करेगा ना पहले, जो पहले सेट होगा, पहली बॉल से जिसने हिट आउट करा ना वो आउट हो जाएगा। जो इम्प्रोवाइज करेगा, जो आ, मतलब पिच को इज्जत देगा, बॉलर को नहीं बोल रहा मैं अब, पहले अमूमन में बोलता हूँ बॉलर को इज्जत दी जाती है टेस्ट मैचेस में ना, या पचास ओवर में। पिच को देखना, अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट पे खेलना, कौन से स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। अगर सपोज BasitAli का कट अच्छा है तो कट पे रिलाई करे, बोंगी शॉट मार के आउट ना हो, क्योंकि छह ओवर का जो पावर प्ले है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा दोनों टीमों के लिए, स्पेशली जो पहले बैटिंग करेगा उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। इम्प्रोवाइजर बहुत ज़्यादा कामयाब होंगे। जो पहले इम्प्रोवाइज करेगा, अपने आप को बीच में डालेगा, तैयारी करेगा दिमाग से कि सामने वाले की क्या सोच है, उनमें क्या क्वालिटीज़ है, तो वो बैट्समैन कामयाब होगा। और इसी तरह वो बॉलर कामयाब होगा जो आउट करने पे जाएगा शुरू के छः आठ आठ ओवर तक। चलें आठ ओवर बोलता हूँ, अमूमन छः ओवर बोलता हूँ, और जिसने बैट शॉट मारा एक दो, वो टीम को कॉज कर सकता है। यहाँ पे डॉट बॉल पे इतना माइंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप दस ओवर में साठ पैंसठ रन भी करते हैं तो अगले दस ओवर में आप ये पिच ईज आउट हो जाती है, आप सौ करते हैं। लेकिन अब जो बात बोल रहा हूँ वो गौर से सुनिएगा, प्रेशर पाकिस्तान पे होगा। अगर इंडिया पहले बारी भी लेता है तो प्रेशर फिर भी पाकिस्तान के बॉलर्स पे होगा, क्योंकि पिछला मैच बहुत ख़राब खेल कर आए, ये एक साइकी होती है। लेकिन इंडिया पाकिस्तान का मैच टाकरा जो होता है ना, दुनिया देख रही होती है, प्रेशर इंडिया की तरफ भी होगा लेकिन वो कम होगा। कल मैच के दौरान शायद वीडियो करें तो आपसे मुलाकात होगी, लेकिन मैच के बाद जो भी रिज़ल्ट हो उस पर वीडियो बनाएंगे। सिर्फ ये कहूँगा, क्रिकेट एक खेल है, खेल को खेल की ही तरह लेना चाहिए, ज़्यादा पर्सनल नहीं होना चाहिए। इंडिया की टीम हमसे बहुत बेहतर है, सबको पता है, पाकिस्तानियों को भी पता है, तो मैच को मैच की तरह ही लेना चाहिए, लेकिन कोई ऐसे जुमले या ऐसी बातें ना होनी चाहिए जिससे प्लेयर्स की फैमिली हर्ट हो। ये मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट है दोनों तरफ के जो जनता बोलते हैं ना, अवाम, हम अवाम बोलते हैं, उनसे रिक्वेस्ट है मैच को मैच की तरह रखें, क्योंकि टूर्नामेंट अभी बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है। प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। इंशाल्लाह कल मुलाकात होती है। अब हमारा सोने का टाइम है। आ, कल के और भी मैच है, उन पर बात करना मेरे ख्याल है फजूल है। वर्ल्ड कप का सबसे बड़ा मैच कल मैच है, दुनिया जानती है। जिसने प्रेशर बर्दाश्त कर लिया वो बैटिंग में भी और बॉलिंग में भी कामयाब होके निकलेगा। ये अपना पर्सनल तजर्बा दे रहा हूँ, क्योंकि गलती से पाँच छः मैच इंडिया के अगेंस्ट खेले हुए, तो प्रेशर जो बर्दाश्त करेगा वो बिल्कुल सर्वाइव करेगा। और प्रेशर बर्दाश्त करने का एक तरीका बता रहा हूँ जो सारी उम्र मैंने करा, जितनी भी क्रिकेट खेली, मैं हमेशा चुंगम चबाता था, बबल, तो उससे मुझे ये फ़ायदा होता था ना मैं क्राउड की आवाज़ सुनता था, मेरा सारा फोकस खेल में होता था। मिलते हैं कल इस दुआ के साथ, दुनिया में जितने लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे। दोनों टीमों को गुड लक, टॉस वाइटल होगा। अल्लाह हाफिज़।